नमस्कार दोस्तों, 4 मई 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। चार इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा। पहला आर्टिकल है under reporting does hurt the Covid fight. भाई इंडिया में जिस हद तक कोविड नाइन्टीन की Underreporting हो रही है फर्स्ट वेव के दौरान, सेकेंड वेव के दौरान, उसके रिस्पेक्ट में यहाँ कुछ बातें बताई गई हैं। और ये बताया गया कि देखिए Underreporting केवल इंडिया में ही नहीं हो रही है, Underreporting देश के बाहर भी बहुत सी जगहों पे हो रही है और काफ़ी हो रही है। लेकिन इंडिया में इसके स्पेसिफिक कारण क्या है उसके बारे में बात की गई है। काफ़ी पॉइंट्स यहाँ पे रिपीटेड होंगे क्योंकि पिछले साल जब कोविड नाइन्टीन की फर्स्ट वेव फैलनी शुरू हुई थी तब मैंने आपको बहुत से ऐसे आर्टिकल्स डिस्कस करके बताए थे जहाँ पे कोविड की Underreporting क्यों होती है उसके बारे में हमने बातचीत करी थी। हालांकि वो बहुत पहले रिकॉर्ड किए थे, ज़रूरी नहीं है, बहुत सारे लोग जो मुझे बहुत पहले से फॉलो कर रहे हैं उन्होंने शायद वो आर्टिकल्स देखे होंगे। इन आर्टिकल्स को लिखा किसने तो भ्रमार मुखर्जी, सौविक पुरकायस्थ, मैक्सवेल सेल्वेटोर, स्वप्निल मिश्रा जी ने यहाँ पे अपने अपने इनपुट्स दिए हैं इस आर्टिकल में। तो इसके रिस्पेक्ट में बात करेंगे, सबके जो भी इनकी अचीवमेंट्स हैं इन ऑथर्स की वो आप the Hindu के रेफरेंसेस सेक्शन में देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट आर्टिकल है a one health approach that targets people animal. यहाँ पे बताया गया जूनोटिक ओरिजिन ऑफ डिजीज के बारे में। बहुत सी ऐसी डिजीज हैं, बहुत से ऐसे इन्फेक्शन हैं जो कि अगर एनिमल को हुए तो वो ह्यूमन को इन्फेक्ट कर सकते हैं, अगर ह्यूमन को हुए तो वो एनिमल को इन्फेक्ट हो सकते हैं। आपने देखा होगा अक्सर कर लोग कुत्ता पालते हैं, बिल्ली पालते हैं, इनसे लोगों को बहुत प्यार होता है। बट प्रॉब्लम ये है कि जो पालतू जानवर होते हैं उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वाइल्ड में जो जानवर घूम रहे हैं वहां पे बहुत सारे इन्फेक्शंस भी उन जानवर के साथ घूम रहे हैं। अभी उन वाइल्ड जानवरों के साथ अगर लोगों का इन्फेक्शन या फिर इंटरेक्शन बढ़ता है तो इन्फेक्शंस का ट्रांसमिशन बहुत तेज होगा। चाहे कोविड नाइन्टीन की बात कर लीजिए, चाहे एच आई वी की बात कर लीजिए, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम की बात कर लीजिए, निपाह वायरस की बात कर लीजिए, एबोला वायरस की बात कर लीजिए, ये सब जो बीमारियां हैं वो जानवर से ही ह्यूमन में आई हैं और ह्यूमन से भी जानवर में जा सकती हैं अगर कोई ऐसी इन्फेक्शियस डिजीज हो। तो उसके रिस्पेक्ट में वन हेल्थ अप्रोच की बात की है, क्या-क्या पॉइंट्स बताए गए हैं इस आर्टिकल को देखेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे a nuclear challenge. Basically North Korea और यूएसए का मुद्दा बहुत लंबे समय से उठा नहीं है, फिर से यहाँ पे उठता हुआ नजर आ रहा है। जो बाइडेन नॉर्थ कोरिया के रिस्पेक्ट में क्या स्ट्रैटेजी बना रहे हैं और उनको क्या स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए उसके रिस्पेक्ट में इस आर्टिकल में कुछ बातें कही गई उसको देखेंगे। और फिर है ट्रांजिएंट हाई, जीएसटी के रिस्पेक्ट में बात की जा रही है। जीएसटी के रिस्पेक्ट में कुछ अच्छी खबर है। अप्रैल 2021 के महीने में one lakh forty one thousand three hundred and eighty four crore का जीएसटी जमा हुआ है, जबकि अगर आप मार्च 2021 की बात करोगे तो 1.24 लाख करोड़ का था। तो आप समझ सकते हैं कि one lakh forty one thousand crore का जीएसटी इकट्ठा होना अप्रैल 2021 के महीने में ये बड़ी बात है। तो इसके रीजंस क्या हैं और क्या मई के महीने में भी जीएसटी कलेक्शंस बढ़ेंगे, इस रिस्पेक्ट में जो पॉइंट्स बताए गए हैं उनको डिस्कस करूंगा। तो ये चार आर्टिकल्स मैं यहाँ पे आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, इन्हीं में ठीक ठाक समय जाएगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर ना किया हो, उस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ना किया हो, कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए। लक्ष्मीकांत की पॉलिटी कंप्लीट हो चुकी है, स्पेक्ट्रम की मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीट हो चुका है, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स चल रही है, सतीश चंद्रा की मीडियल हिस्ट्री चल रही है। NCERT से सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की मैंने बहुत सी वीडियोस बना रखी हैं, काफ़ी बाकी हैं। एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो इन सब वीडियो से अगर आपको फायदा मिल रहा है तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, अलग अलग प्रकार से आपसे जुड़ने की कोशिश करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, आपको इस लेक्चर की पीडीएफ, मेरे लेक्चर्स के नोटिफिकेशन टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। मैं बाकी जो करंट अफेयर्स की लेक्चर्स बनाता हूँ, विनीत सर जो बनाते हैं, उनकी पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में ही मिलेगी। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं। With good data accurate projections are possible, making it difficult to guess the true state of the pandemic. क्या बताया जा रहा है? इंडिया की अगर बात की जाए तो India is home to world's worst ongoing corona virus pandemic. दुनिया भर में अगर सबसे गंदा कोरोना वायरस का इंपैक्ट अभी कहीं आ रहा है तो वो इंडिया में आ रहा है। हर तीन दिन में तीन मिलियन, सॉरी, एक मिलियन नए केसेस आ रहे हैं और दस हजार डेथ्स हो रही हैं हर तीन दिन में। अभी दो दिन पहले चार लाख से ज्यादा केसेस आए थे, फॉर्चुनेटली उसके एक दिन बाद three point six eight lakh cases हो गए, थोड़े कम हो गए, लेकिन फिर भी आप देखो तो तीन महीने, तीन दिन में हम लोग आराम से दस लाख केसेस क्रॉस कर जा रहे हैं और दस हजार से ज्यादा डेथ्स हो रही हैं। ये बहुत बड़ा फिगर है, ये ministry of health and family welfare का डाटा बोल रहा है। अभी आपको पता है कि जो ऑफिशियल डाटा होता है और जो ओरिजिनल डाटा होता है उसमें फर्क होता है। ऑफिशियल डाटा से यहाँ पे ओरिजिनल डाटा की जो सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा डेंजरस बताई जा रही है। ठीक है, मतलब कि नंबर्स को यहाँ पे कहीं ना कहीं फज किया गया, नंबर्स यहाँ पे काफ़ी कम रिपोर्ट किए जा रहे हैं। तो ये जो Underreporting of cases है, क्या ये केवल इंडिया की प्रॉब्लम है? ये क्या ये कहीं और नहीं होती है? ऐसा नहीं है। तो अगर आप देखिए, not capturing all COVID nineteen cases and COVID nineteen related deaths is not unique to India. ये फिनोमिना इंडिया से यूनिक नहीं है, मतलब और भी जगहों पे डाटा की अंडर रिपोर्टिंग होती है। यहाँ पे एक रिसर्च हुई है बिहेवियरल डायनेमिक्स पे कोविड नाइनटीन की, एक ग्रुप के द्वारा मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में, जहां पे ये बताया गया कि global under reporting factor for cumulative cases around seven and deaths one point four as of December दो हज़ार बीस। मतलब मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की रिपोर्ट ये बोलती है कि दुनिया भर में जो भी कोविड नाइनटीन के केसेस आए हैं, एक्चुअली में ओवरऑल केसेस उसके सात गुना ज्यादा है। मतलब ओवरऑल अंडर रिपोर्टिंग का जो फैक्टर है वो सेवन है और ओवरऑल डेथ्स की अंडर रिपोर्टिंग का जो फैक्टर है वो वन पॉइंट फोर है। मतलब टोटल अब तक दुनिया भर में जो डेथ्स बताई जा रही है कोविड नाइनटीन के चलते, एक्चुअली में एक दशमलव चार गुना डेथ्स हुई हैं उसके रिस्पेक्ट में। क्या मतलब है कि भाई, मतलब ये है कि दुनिया भर में ओवर अंडर रिपोर्टिंग हो रही है कोविड नाइनटीन की। ये अलग बात है कि किसी देश में कम अंडर रिपोर्टिंग हो रही है, किसी देश में ज्यादा अंडर रिपोर्टिंग हो रही है। इंडिया में खासकर जो सेकेंड वेव आई है कोरोना वायरस की, इसके दौरान अंडर रिपोर्टिंग बहुत ज्यादा बताई जा रही है, जो भी एम्पेरिकल एविडेंस है और जो भी एपिडेमियोलॉजिकल मॉडल्स हैं। इन मॉडल्स को हम लोग थोड़ी देर में हल्का फुल्का यहाँ पे देखेंगे, सारे मॉडल्स को तो देखिए यहाँ पे नहीं डिस्कस किया जा सकता।
अब बात एक और सवाल, why is it hard to capture all COVID nineteen infections and related deaths? अब कोविड नाइनटीन के सारे इन्फेक्शंस पकड़ में क्यों नहीं आ रहे हैं, इसके बहुत से रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन साइलेंट एसिम्टोमेटिक इन्फेक्शन, तो भाई किसी को इन्फेक्शन हुआ बट उसको कोई सिम्टम ही नहीं आया, ना बुखार आया ना गला बंद हुआ, तो भाई वो क्यों ही अपना टेस्ट कराने जाएगा। तो जब तक वो सिम्टोम मतलब एसिम्टोमेटिक रहा तो वो दूसरों को कोरोना फैलाता रहा, हालांकि उस पर इम्पैक्ट नहीं आया। फिर भाई barriers to testing due to cost and travel, बहुत सारे लोग टेस्ट नहीं करवाते हैं भाई, साढ़े आठ सौ नौ सौ रुपये लगते हैं कोरोना का टेस्ट करवाने में, लोग अपनी जेब से पैसा नहीं निकालना चाहते। ट्रेवल टाइम लगता है, तो कोई गांव के इलाके में रह रहा है तो दूर जाना नहीं चाहता, कोई अपना ऑफिस छोड़ के टेस्ट कराने जाना नहीं चाहता, समय नहीं है। फिर कुछ लोग रिलक्टेंट हैं कोविड नाइन्टीन का टेस्ट कराने में, जो कि कोविड नाइन्टीन का टेस्ट अगर पॉजिटिव निकला है तो घर के अंदर बंद कर दिए जाओगे, आपकी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन वाले घर के बाहर स्टैंप माराएंगे, आपकी पूरी कॉलोनी में बात होगी इसको कोरोना हो गया, इसको कोरोना हो गया, तो स्टिग्मा एसोसिएटेड है, इसके रिस्पेक्ट में भी लोग टेस्ट नहीं करवाते हैं। लिमिटेड अवेलेबिलिटी ऑफ टेस्ट, ये भी बात है कि भाई टेस्ट भी लिमिटेड है। और कभी-कभी फॉल्स नेगेटिव टेस्ट भी आ जाता है, मतलब कि आपने टेस्ट कराया लेकिन डायग्नोस्टिक, डायग्नोस्टिक किट में कुछ कमी थी या टेस्ट थोड़ा पहले हो गया या थोड़ा बाद में हो गया, तो आपका कोरोना पॉजिटिव या निगेटिव पकड़ में नहीं आया। तो बहुत से रीजंस यहाँ पे बताए जा रहे हैं कि कोरोना वायरस एक्चुअली में टोटल नंबर ऑफ इन्फेक्शन और सही इन्फेक्शन हम क्यों नहीं पकड़ पा रहे हैं। उसके बाद अगर आप बात करो तो कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड डेथ्स को भी हम लोग कहीं ना कहीं मिस कर रहे हैं। बहुत सारी डेथ्स हेल्थ केयर फैसिलिटीज के बाहर घरों में हो जाती हैं। और कभी-कभी क्या होता है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से कोई पर्सन मरा, उसको पहले से कोई डिजीज थी, तो किडनी फेलियर था, हार्ट डिजीज थी, तो पहले वाले डिजीज के चलते उस आदमी का शरीर कमजोर था, कोरोना हुआ, उस आदमी का शरीर नहीं झेल पाया, उसकी मृत्यु हो गई। तो यहाँ पे डेथ का कॉज क्या दिखा दिया, वो हार्ट डिजीज या किडनी फेलियर दिखा दिया, जबकि एक्चुअली में किसने मारा, कोरोना में आ रहा। हार्ट डिजीज और किडनी फेलियर के साथ तो आदमी लड़ रहा था ना, बट कोरोना आया तो वो नहीं लड़ पाया, तो वो खत्म हो गया। तो क्या आपने दिखा दिया डेथ का कॉज, हार्ट डिजीज, जबकि यहाँ पे एक्चुअली आपको डेथ का कॉज कोरोना वायरस दिखाना चाहता है। प्लस इंडिया में एक पुअर और डिलेड इंफ्रास्ट्रक्चर है डेथ्स की रिपोर्टिंग का। Certifying the cause of death काफी मुश्किल होता है और खासकर रूरल एरियाज में अक्सर कर डेथ के कॉजेस को सर्टिफाई किया ही नहीं जाता है। दो हज़ार सत्रह का एक एस्टिमेट बोलता है कि भैया जो पांच डेथ्स होती हैं इंडिया में, उसमें से केवल एक डेथ मेडिकली रिपोर्ट होती है। तो किसी कोई एक घर में कोई एक पर्टिकुलर पर्सन बीमार है, उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उसको घर वाले उसका अंतिम संस्कार कर देंगे। बहुत कम ऐसा होता है कि डॉक्टर आए, डॉक्टर देखे, सर्टिफाई हो, पोस्टमार्टम हो, ये सब चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है, उसका अंतिम संस्कार कर दिया जाता है और ये चीज़ डॉक्यूमेंट नहीं हो पाती है कि क्या मेडिकल रीजन था जिसकी वजह से उस पर्टिकुलर पर्सन की मौत हो गई।
फिर यहाँ पे कुछ आप कह सकते हो कि फिलोसॉफिकल बातें भी बोल सकते हैं कि अंडर रिपोर्टिंग को आप कैसे एस्टिमेट करोगे एपिडेमियोलॉजिकल मॉडल से। देखिए, एक इन्फेक्शन ज़रूरी नहीं है कि डेथ में या केस में या हॉस्पिटलाइजेशन में बदले। यहाँ पे आपको समझना होगा कि इन्फेक्शन एक अलग चीज़ है, वो इन्फेक्शन सच में इतना बड़ा हो गया कि भाई कोरोना वायरस पॉजिटिव माना गया आपको, उसके बाद आपका केस सीरियस हुआ, आपकी डेथ हो गई, या फिर कहीं ना कहीं आप हॉस्पिटल में एडमिट थे। तो हॉस्पिटल में एडमिट होना हॉस्पिटलाइजेशन, डेथ होना या फिर कोरोना पॉजिटिव होना, ये तीन चीजें अलग हैं, और आप इन्फेक्ट हो रहा हो कोरोना वायरस से, ये अलग है, ठीक है ना भाई। तो किस हद तक ये इन्फेक्शंस डेथ्स में, हॉस्पिटलाइजेशन में और केसेस में कन्वर्ट होंगे, इस बात को जितना ज्यादा अच्छी तरीके से एक देश की सरकार पता कर सकती है, उतना ही अच्छी वहां का सर्वेलेंस स्ट्रेटजी को बोला जाएगा। अनफॉर्चुनेटली इंडिया का हेल्थ सिस्टम और सर्वेलेंस स्ट्रेटजी इतने ज्यादा एफिशिएंट नहीं है। फिर आप देखो, in a recent study epidemiological models attempt to capture covert infection by accounting for unreported but infectious individuals. Expected deaths are then estimated from the estimated number of infections and assumed infection fatality rates based on historical data. Epidemiological models के हिसाब से एक अटेम्प्ट किया गया यह पता करने का कि भाई जितने केसेस हमारे सामने आए हैं ऑफिशियली उसमें कितने अनरिपोर्टेड हो सकते हैं और उसके रिस्पेक्ट में कितने टोटल इन्फेक्शन आए हैं, इसको पहले एस्टिमेट किया गया और उसके हिसाब से एक्सपेक्टेड डेथ्स को एस्टिमेट करने की कोशिश की गई। उसके बेसिस पे बहुत सारी अलग-अलग स्टडीज ने ये बताया है कि इंडिया में जो अंडर रिपोर्टिंग फैक्टर है वो 10 टू 20 हो सकता है और डेथ्स की अंडर रिपोर्टिंग का फैक्टर 2 टू 5 हो सकता है ड्यूरिंग द फर्स्ट वेव। मतलब पहली वेव जो कोरोना वायरस की आई थी, सेकंड वेव की बात नहीं हो रही, पहली वेव कब आई थी? पिछले साल मार्च एंड से चालू हुई थी, अप्रैल मई जून जुलाई पूरा रही थी, ठीक है ना। उसके बाद थोड़ा इन्फेक्शन कम होने शुरू हुए थे। दूसरी वेव इंडिया में कब आई है? तो फरवरी से शुरू हुई है और मार्च अप्रैल में तो खैर भयंकरी बवाल हो रखा है, आपको पता ही है। तो फर्स्ट वेव फॉर इंडिया की जो अंडर रिपोर्टिंग फॉर केसेस का जो आप कह सकते हो एस्टिमेशन था वो था 20 से 20, मतलब जितने cases first wave of corona virus में रिपोर्ट हो रहे थे उससे 10 से 20 गुना ज्यादा केसेस थे, और जितनी deaths first wave of corona virus में रिपोर्ट हो रही थी उससे 2 से 5 गुना ज्यादा डेथ्स थी। ऐसा बहुत सारी अलग-अलग स्टडीज ने, मॉडल्स ने बताया। बट सवाल यह है कि क्या इन मॉडल्स को वैलिडेट किया जा सकता है? हम किस हद तक ये बोल सकते हैं कि जो मॉडल्स हैं वो सही हैं? क्योंकि एक बहुत बड़ा इल्जाम लगा रहे हो आप, अगर 1000 केसेस आ रहे हैं तो आप कह रहे हो कि एक्चुअली में 10 से 20,000 केसेस थे, हम पकड़ ही नहीं पा रहे केसेस को। तो क्या क्रॉस चेक किया जा सकता है अंडर रिपोर्टिंग ऑफ इन्फेक्शन को? तो सेरो सर्वे को देखते हैं। जो तीसरी सेरो सर्वे कंडक्ट करवाई गई थी Indian Council of Medical Research के द्वारा, जिसकी डेट थी 17 दिसंबर 2020 से 8 जनवरी 2021।
इस सेरो सर्वे ने क्या बोला कि भाई वो लोग हमारे देश में जो 18 साल से ज्यादा की उम्र के हैं उनमें 21.5% इंडियंस की बॉडी में एंटीबॉडीज मिली है। एंटीबॉडीज कब आती हैं आपकी बॉडी में? बॉडी में जब आपके पास इन्फेक्शन यानी कोरोना का इन्फेक्शन आया तो आपका खून और आपका इम्यूनिटी सिस्टम उससे लड़ेगा और आपके बॉडी में एंटीबॉडीज आएंगी। तो 18 साल से ज्यादा के एडल्ट्स के 21.5% में एंटीबॉडीज देखने को मिली हैं। इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि at some point of time वो सार्स सी ओ टू से इन्फेक्ट हुआ होगा। तो इस हिसाब से आप देखो तो हमारे देश के 136 करोड़ लोगों में से 59% 18 साल से ज्यादा की उम्र के हैं और इन 18 साल से ज्यादा की उम्र वालों में 21.5% के अंदर एंटीबॉडीज हैं। मतलब कि 173 मिलियन एडल्ट्स इन्फेक्टेड हैं, लगभग 17 करोड़ 30 लाख मिलियन एडल्ट्स यहाँ पे इन्फेक्टेड हैं। कैसे किया आपने? 136 करोड़ का पहले आपने 59% निकाला और फिर 21.5% निकाला, तो कितना निकल के आया? 17 करोड़ 30 लाख लोग, 173 मिलियन। ओके, अब अगर आप यहां पे बात करो तो 11 मिलियन कोविड नाइनटीन के इन्फेक्शंस निकल के आए थे इंडिया में 8 जनवरी तक, और आप कह सकते हो कि 173 मिलियंस एडल्ट इन्फेक्टेड हुए हैं if you calculate according to third sero survey of Indian Council of Medical Research. तो यहाँ पे अंडर रिपोर्टिंग का फैक्टर कितना निकल के आ रहा है? 176। क्योंकि 11 को जब आप 16 से मल्टीप्लाई करोगे तब कहीं आप 176 पे पहुंचोगे। मतलब कि अगर 16 का अंडर रिपोर्टिंग फैक्टर है, एक्चुअली में कोरोना के केसेस 11 मिलियन निकल के आए हैं, 16 से मल्टीप्लाई किया तो 176 मिलियन, और सेरो सर्वे क्या बता रही है आईसीएमआर की कि 173 मिलियन इन्फेक्टेड होंगे। तो मतलब आप कह सकते हो कि 16 के लगभग हमारा अंडर रिपोर्टिंग रेट है। मतलब एक्चुअली में जो हमारे यहाँ पे केसेस हैं उससे केसेस 16 गुने ज्यादा थे, ये क्रॉस चेक करके बताया गया third sero survey of Indian Council of Medical Research. इसका मतलब क्या है कि टोटल कोविड नाइनटीन इन्फेक्शन के हम लोग केवल 6% इन्फेक्शन ही पकड़ पाए, मतलब कि मिसिंग इन्फेक्शंस हैं और मिसिंग इन्फेक्शंस बहुत ज्यादा हैं, ये बात प्रूव्ड है। तो जो भी मैथमेटिकल मॉडल्स बोल रहे हैं कि अंडर रिपोर्टिंग हो रही है 10 से लेके 20 तक की, कहीं ना कहीं वो गलत नहीं है। कहीं ना कहीं इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा और इंडियन गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स के द्वारा जो भी फिगर्स रिलीज किए जा रहे हैं वो पूरी तरीके से सही नहीं है। अब ये तो बात होगी नंबर ऑफ केसेस की। अब बात करते हैं अनरिपोर्टेड डेथ्स की। जो वेव 1 आई थी उसमें से एक ग्रुप ऑफ वॉलंटियर्स ने अलग-अलग न्यूज़पेपर की ऑबिचुअरीज को इकट्ठा किया और इसके बेसिस पे इन्होंने ये बताया कि भाई जो नंबर ऑफ डेथ्स हो रही हैं एक्चुअली में नंबर ऑफ डेथ्स उसकी दुगनी है। तो first wave of corona virus के दौरान जितनी टोटल डेथ्स रिपोर्ट हो रही थी और देश भर के न्यूज़पेपर्स में से जो ऑबिचुरी, जैसे कि आपके घर में किसी पर्सन की मृत्यु होती है तो उसकी ऑबिचुरी छपवाई जाती है, तो उस केस में ऐसा पता चला कि भाई जितनी डेथ्स रिपोर्ट हो रही है उससे दुगनी डेथ हो रही है। न्यूयॉर्क टाइम्स में एक रिपोर्ट छपी, एक आर्टिकल छपा जिसमें ये बोला गया कि जो गुजरात में अथॉरिटीज़ हैं वो बता रही हैं कि मिड अप्रैल 2021 में लगभग 73 से लेके 121 के बीच में कोविड रिलेटेड डेथ्स हो रही हैं। लेकिन अगर आप गुजरात का लीडिंग न्यूज़पेपर देखोगे संदेश नाम का, उस संदेश न्यूज़पेपर ने जब अपने रिपोर्टर्स को क्रेमेशन और बरियल ग्राउंड्स में भेजा तब ये रिपोर्ट किया गया कि भैया गुजरात में अकेले को दिन की 600 मौतें हो रही हैं। तो गुजरात की अथॉरिटी रिपोर्ट कर रही है 73 टू 121 डेथ्स, लेकिन जब इस न्यूज़पेपर के रिपोर्टर्स ग्राउंड लेवल पे जाके वेरीफाई कर रहे हैं तो पता चल रहा है दिन में 600 डेथ्स हो रही हैं। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ओवरऑल फिगर्स को बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो अंडर रिपोर्ट किया जा रहा है और एक्चुअली में ये नहीं पता चल पा रहा है देश के लोगों को ऑफिशियल फिगर्स के हिसाब से कि कितने केसेज आ रहे हैं और कितने लोगों की डेथ हो रही है। और यहाँ पे एक और बात की जा रही है कि भैया इंडिया में कोई और ही प्रकार का म्यूटेंट फैल रहा है, इसकी वजह से मौत हो रही है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है कि जो केस फैटिलिटी रेशियो है, ये जो ज़्यादा लोग इस साल मर रहे हैं, उसका एक रीज़न ये है कि भाई कोई दूसरा ही म्यूटेंट फैल रहा है। लेकिन एक और रीज़न है कि भाई यहाँ पे सही समय पे लोगों को एडिक्वेट मेडिकल केयर नहीं मिल रही, जिस समय पे उनको हॉस्पिटल का बेड चाहिए नहीं मिल पाए, जिस समय पे उनको वेंटिलेटर चाहिए नहीं मिल पाए, जिस समय पे ऑक्सीजन सिलेंडर चाहिए नहीं मिल पाए, इस वजह से भी मर रहे हैं। तो केवल ये बोल देना कि कोई नया म्यूटेंट फैल रहा है उसकी वजह से लोग मर रहे हैं, ये भी सही नहीं है। एक्चुअली में यहाँ पे लोगों की मरने की वजह ये भी है कि at appropriate time medical help is not available to them. Okay, तो यहाँ पे a way to capture the holistic effect of COVID-19, direct and indirect impact on mortality, will be to perform a proper excess death calculation where demographers can take the number of people who die from any cause in a given region and period and compare the same with historical trend. क्या मतलब है भाई? देखिए, होलिस्टिक इफेक्ट ऑफ कोविड-19 को जानने के लिए एक्सेस डेथ को कैलकुलेट करो। होता ये मेडिकल कैलकुलेशंस में किसी एक पर्टिकुलर बीमारी की वजह से कितने लोग मर रहे हैं, इसके लिए क्या किया जाता है कि पहले जब वो बीमारी फैली उस समय पे जितने लोग मरे और बाद में जब वो बीमारी फैली उस समय पे जितने लोग मरे, तो कितने एक्स्ट्रा लोग मरे सेकंड टाइम पे, इससे पता चलता है कोविड-19 या फिर किसी बीमारी का इफेक्ट कितना बड़ा है। अभी अगर आप यूएस की बात करो तो यूएस में जब एक्सेस डेथ्स को इन्वेस्टिगेट किया गया, और ये जो तरीका है एक्सेस डेथ्स को इन्वेस्टिगेट करने का, ये दुनिया भर की कंट्रीज में अडॉप्ट किया जाता है कि पहली बार अगर कोई बीमारी फैली, मान लो एवियन इन्फ्लुएंजा फैला, उसकी वजह से कितने लोग मरे, और उसके बाद जब फिर से वही बीमारी फैली तो फर्स्ट के कंपैरिजन में दूसरी बार में कितने लोग एक्स्ट्रा मरे। इस तरीके को दुनिया भर में इस्तेमाल किया जाता है। यूएस में भी जब ये तरीका इस्तेमाल किया गया तो 2020 के कंपैरिजन में अगर आप बात करो, मतलब कि यूएस में जो नॉर्मल कर मौतें हो रही थी हर साल, 2020 में उससे 22% ज्यादा मौतें हुई हैं। आप समझिए, यूएस में प्रॉपर डाटा है कि 2019 में, 2018 में, 2017 में कितनी मौतें हुई।
2020 में कितनी मौतें हुई। पता चला कि यूएस में 2019 के कंपैरिजन में 2020 में 22% एक्स्ट्रा मौतें हुई हैं और इस 22% एक्स्ट्रा मौतों में कोविड नाइनटीन 72% केसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल था। यानी 2020 में यूएस में 22% एक्स्ट्रा डेथ्स हो रही थी, उसमें 72% रिस्पॉन्सिबल कौन था? कोविड नाइनटीन था। इंडिया में ऐसा कोई मॉर्टेलिटी डाटा अवेलेबल है ही नहीं, ना इंडिया का 2019 का डाटा परफेक्ट है, ना 2020 का डाटा परफेक्ट है, और कोविड नाइनटीन की तो बात ही मत करो। कोविड नाइनटीन में कोई प्रॉपर रिपोर्टिंग हुई नहीं है, प्रॉपर रिपोर्टिंग हो जाएगी तो सरकार की पोल खुल जाएगी और सरकार इस प्रकार के डाटा को काफी फज करती है, ये हम सबको मालूम है। तो एक्चुअली में आप मालूम ही नहीं कर पाओगे कि प्रॉब्लम क्या है। फिर हम देखते हैं कि क्या इंडिया में टेस्टिंग अप्रोप्रिएट लेवल पे हो रही है। अगर आप बात करो जब यूएस में बहुत तेजी से कोरोना वायरस फैल रहा था, ये मैं समय बता रहा हूं 1 नवंबर से लेकर 15 फरवरी तक का, और इंडिया में बहुत तेजी से कोरोना वायरस का फैला है 28 मार्च से 27 अप्रैल 2021। जब यूएस में बहुत तेजी से कोरोना वायरस फैल रहा था तब उनका जो टेस्ट पॉजिटिविटी रेट आ रहा था वो 15% आ रहा था, और इंडिया में टेस्ट पॉजिटिविटी रेट कितना आ रहा था? 25%। टेस्ट पॉजिटिविटी रेट का मतलब क्या होता है? 100 टेस्ट हुए यूएस में और अगर टेस्ट पॉजिटिविटी रेट 15% तो 15 लोग पॉजिटिव आए। इंडिया में जब 100 टेस्ट हुए तो 25 लोग पॉजिटिव आए। तो इसको बोलते हैं आप टेस्ट पॉजिटिविटी रेट, जितने लोगों का टेस्ट हुआ और कितने लोग पॉजिटिव आए। तो जब हमारे सबसे ज्यादा इन्फेक्शन आ रहे थे इंडिया में, उस समय पे इंडिया का टेस्ट पॉजिटिविटी रेट था 25% और यूएस में जब सबसे ज्यादा इन्फेक्शन आ रहे थे उनका टेस्ट पॉजिटिविटी रेट था 15%। तो इसके रिस्पेक्ट में आप कह सकते हो कि हमारी टेस्टिंग अभी भी कम है, क्योंकि टेस्ट पॉजिटिविटी रेट एक और बात पर डिपेंड करेगी कि आपकी टेस्टिंग कितनी है। अगर आप एक समय में 100 लोगों का टेस्ट कर रहे हो और 25% टेस्ट पॉजिटिव रेट, अगर उसी समय पर अगर आप 200 लोगों का टेस्ट कर देते तो टेस्ट पॉजिटिव रेट 12.5% हो जाता था। तो कुल मिला के यहाँ पे बहुत सारे साइंटिस्ट ये बोल रहे हैं कि अगर इंडिया में टेस्ट पॉजिटिविटी रेट ज्यादा आ रहा था तो ज्यादा केसेस को पता करने के लिए देश की सरकारें और ज्यादा टेस्ट कंडक्ट करवा सकती थी, लेकिन टेस्ट के कंडक्ट करवाने की स्पीड नहीं बढ़ी है। जितनी तेजी से कोरोना वायरस के इन्फेक्शंस इंडिया में बढ़े हैं उतनी तेजी से टेस्टिंग की स्पीड इंडिया में नहीं बढ़ी और इसकी वजह से बहुत ज्यादा Underreporting है हमारे देश में। इन्फेक्शन ज्यादा है, डेथ काउंट ज्यादा है, उसके बावजूद टेस्टिंग कम है, मेडिकल सप्लाईज कम है, हॉस्पिटल्स लोगों को वापस भेज रहे हैं, ऑक्सीजन बेड्स की, ऑक्सीजन सिलेंडर्स की कमी है, हॉस्पिटल बेड्स की कमी है, इंटेंसिव केयर यूनिट्स की कमी है, और ये सब कहीं ना कहीं अभी भी गड़बड़ चल रहा है। और सरकारें इंटेंशनली इन फिगर्स को दबाने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि जब ये फिगर्स बाहर आ जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है लोग किसको गालियां देंगे, सरकारों को गालियां देंगे, और सरकार को इस बात से कोई ज्यादा फर्क पड़ता नहीं कौन मर रहा है कौन नहीं मर रहा है। बस रियल गंदी सिचुएशन अगर बाहर नहीं आती तो सरकारें खुश हैं, क्योंकि फिर आप उनको ज्यादा ब्लेम नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं, the one health approach that targets people animals, the battle against COVID nineteen should be used as an opportunity to meet one health targets. यहाँ पे फादर ऑफ मॉडर्न पैथोलॉजी के बारे में बात की गई है।
तो father of modern pathology Rudolf Virchow, इन्होंने 1856 में क्या बोला कि भाई देखिए कोई भी डिवाइडिंग लाइन नहीं है एनिमल और ह्यूमन मेडिसिन के बीच में। मतलब रुडोल्फ विर्चो का ये बोलना था कि जो बीमारियां जिस प्रकार से ह्यूमंस को इन्फेक्ट करती हैं उसी प्रकार से वो जानवरों को भी इन्फेक्ट करती हैं। और कहीं ना कहीं रुडोल्फ विर्चो की ये 1856 में कही हुई बात आज की डेट में काफ़ी कंटेक्चुअल लग रही है, जब पूरी दुनिया कोविड नाइन्टीन के पैंडेमिक के साथ लड़ रही है। और इस टॉपिक को लेके रिसेंटली कुछ डिस्कशंस हुए हैं वर्ल्ड वेटनरी डे पे, जो कि था 24 अप्रैल 2021 को, जहां पे इस बात पे फोकस किया गया कि interconnectedness of animals, humans and the environment, मतलब एनिमल्स में, ह्यूमंस में और उनके आसपास जो एनवायरनमेंट में, इसके इंटरकनेक्टेडनेस को देखो अगर आप हेल्थ पैरामीटर्स को डिवाइस करने के लिए तो बोला जाएगा वन हेल्थ। ओके, अगर बात की जाए आज की डेट में तो जो two third of the existing and emerging infectious disease है आज की डेट में वो जूनोटिक है। जूनोटिक मतलब वो जानवरों से फैली है, मतलब वो डिजीज अगर एनिमल में है और ह्यूमंस एनिमल के टच में आते हैं तो ह्यूमंस भी यहाँ पे इन्फेक्ट हो सकते हैं। और अगर कोई डिजीज ह्यूमंस को है और वो किसी हेल्दी जानवर के टच में आता है तो उसको भी हो सकता है। तो मान लीजिए किसी ह्यूमन ने किसी वाइल्ड जानवर को मार के खा गया और वो इन्फेक्ट हो गया, और उसके घर में कोई पेट है, कोई कुत्ता बिल्ली है, तो वो ह्यूमन उस कुत्ते बिल्ली को भी बीमार कर सकता है इस पर्टिकुलर डिजीज के थ्रू। समझ गए? तो कहने मतलब ये है कि ऐसे बहुत से पैथोजेंस इन्फेक्शन है, लगभग टू थर्ड, जो कि इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि वो कौन से लाइफ फॉर्म से ओरिजिनेट हो रहे हैं, वो एनिमल से हो रहे हैं या ह्यूमन से हो रहे हैं, वो स्पेशीज बैरियर को सरकमवेंट कर जाएंगे, वो एक स्पेशीज दूसरे स्पेशीज को इन्फेक्ट कर सकती है। फिर यहाँ पे एक और कैटेगरी ऑफ डिजीज बताए जा रहे हैं, एंथ्रोपोजोनेटिक, मतलब ये वही है जो ह्यूमन से एनिमल्स में ट्रांसफर हो जाते हैं, ये मैंने आपको बता ही दिया। और जो ट्रांस बाउंड्री इंपैक्ट है, यहाँ पे जो बाउंड्री है वो स्पेशीज बाउंड्री है, तो मतलब कि वायरल आउटब्रेक्स जो होते हैं ये जानवर वाले बीमारियां किस हद तक ह्यूमंस को परेशान कर सकती हैं, ये आपको इन वायरस से देखने को मिलेगा। तो निपा वायरस देख लीजिए, एबोला वायरस देख लीजिए, severe acute respiratory syndrome, Middle East respiratory syndrome, avian influenza, ये सारे के सारे जो इन्फेक्शन हैं ये कहाँ से पैदा हुए हैं? जानवरों से पैदा हुए हैं। लेकिन ये कहाँ पहुंच गए? ह्यूमंस पे पहुंच गए। तो कुल मिला के जानवर वाली जो बीमारियां हैं वो ह्यूमंस को भी इन्फेक्ट कर सकती हैं। और उसका उल्टा इफेक्ट आपने यहाँ पे क्या बताया? उल्टे इफेक्ट को बोला गया आपका, एक शब्द मैंने अभी आपके लिए यूज किया था, एंथ्रोपोजोनेटिक, मतलब कि एंथ्रो मतलब ह्यूमन, तो मतलब ह्यूमन स्पेशीज से जानवरों में जाना। अभी इंडिया का जो वन हेल्थ विजन है, बेसिकली अब मैं क्या बात कर रहा हूँ, ये जो जूनोटिक बीमारियां हैं इनके साथ डील करने के लिए भारत सरकार क्या क्या प्लान बना रही है इंटरनेशनली और डोमेस्टिकली। तो उस रिस्पेक्ट में इंडिया का वन हेल्थ विजन की बात हो रही है। वन हेल्थ मतलब कि जानवरों की परेशानी और ह्यूमंस की परेशानियों को एक साथ देखना, जानवरों से जो बीमारियां एमिनेट हो रही हैं वो ह्यूमंस को किस हद तक इन्फेक्ट कर रही हैं, उनको रोकने के लिए क्या क्या किया जा सकता है। तो इंडिया का वन हेल्थ विजन में एक ऐसा एग्रीमेंट किया गया है जहां पे ट्राईपार्टाइट प्लस अलायंस के रिकमेंडेशंस को फॉलो किया जा रहा है। ये ट्राईपार्टाइट प्लस अलायंस कौन सा है? तो भाई Food and Agriculture Organization of United Nations, World Organization for Animal Health, World Health Organization, United Nations Environment Programme, ठीक है ना। ये जो ग्रुप है चार ऑर्गेनाइजेशंस का, इसको इसने ग्लोबल इनिशिएटिव लॉन्च किया, मतलब एफएओ ने, ओआईई ने, डब्ल्यूएचओ ने और यूएनईपी ने, और इस ग्लोबल इनिशिएटिव को सपोर्ट किया यूनिसेफ ने और वर्ल्ड बैंक ने। और इस इनिशिएटिव का नाम क्या है और टारगेट क्या है? वन वर्ल्ड वन हेल्थ। और इस वन वर्ल्ड वन हेल्थ से इंडिया भी अपने वन हेल्थ विजन को पाता है। मतलब ये जो वन वर्ल्ड वन हेल्थ का आप कह सकते हो मोटो इन चार ऑर्गेनाइजेशंस ने बनाया है, जिसको सपोर्ट कर रहे हैं यूनिसेफ और वर्ल्ड बैंक, इस मोटो के हिसाब से इंडिया भी अपने वन हेल्थ विजन को देखता है। इस रिस्पेक्ट में इंडिया 1980 से ही स्टेप ले रहा है। लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स को देखते हुए इंडिया ने एक नेशनल स्टैंडिंग कमेटी बनाई थी जूनोसिस पे 1980s में। जूनोसिस मतलब कि वो बीमारियां जो जानवरों से ह्यूमंस में आती हैं। और इसके लिए अभी आप देखोगे कि इसी साल 2021 में फंड्स सैंक्शन किए गए हैं ताकि एक सेंटर फॉर वन हेल्थ बनाया जा सके नागपुर में। फिर Department of Animal Husbandry and Dairying ने बहुत सारी अलग अलग स्कीम्स को लॉन्च किया है ताकि we can mitigate the prevalence of animal diseases since 2015। 2015 से जो एनिमल डिजीजेस प्रेवलेंट हैं उनके इफेक्ट्स को मिटिगेट किया जा सके, जिसमें फंडिंग किस हिसाब से दी जाएगी तो 60% पैसा केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाएगा, 40% पैसा राज्य सरकार के द्वारा, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए 90% पैसा केंद्र सरकार के द्वारा, 10% पैसा राज्य सरकार के द्वारा, और यूनियन टेरिटरीज के लिए पूरा का पूरा 100% पैसा सरकार के द्वारा, मतलब केंद्र सरकार के द्वारा। जो भारत सरकार की नेशनल एनिमल डिजीज कंट्रोल है उसमें 13,343 करोड़ रुपीस एलोकेट किए गए हैं एक फुट एंड माउथ डिजीज के लिए और ब्रूसेलिस कंट्रोल के लिए। तो ये अलग अलग स्टेप्स नजर आ रहे हैं आपको भारत सरकार के, जो आप कहीं पे कोट कर सकते हो। तो 1980s में National Standing Committee on Zoonosis बनी थी, फिर अभी सेंटर फॉर वन हेल्थ बना नागपुर में। Department of Animal Husbandry and Dairying ने अलग अलग स्कीम्स लॉन्च की हैं एनिमल डिजीज के प्रेवलेंस को रोकने के लिए। 2015 से फंडिंग पैटर्न सामने लिखा हुआ है और National Animal Disease Control Programme के अंदर 13,343 करोड़ अलॉट किए गए हैं foot foot and mouth disease और ब्रूसेलिस कंट्रोल के लिए। उसके साथ साथ आप देखोगे कि जो डिपार्टमेंट फॉर एनिमल हस्बेंड्री है ये जल्दी ही एक वन हेल्थ यूनिट भी लॉन्च करेगा मिनिस्ट्री के अंदर। इसके साथ साथ गवर्नमेंट काम कर रही है to revamp programs that focus on capacity building for veterinarians and upgrading the animal health diagnostic systems. मतलब कि वो वेटनरियंस, वेटनरियंस मतलब क्या होता है, जो जानवर का इलाज करते हैं। तो जानवर के इलाज करने वाले डॉक्टर्स की कैपेबिलिटी को बढ़ाना, उनको और मेडिकल डिवाइसेस और इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल करवाना, साथ साथ एनिमल हेल्थ डायग्नोस्टिक सिस्टम्स में कुछ टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट्स करना, वेस्टर्न कंट्रीज की बेस्ट प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करना।
जैसे कि assistance to states for control of animal disease, इस प्रकार की चीज़ों में केंद्र की सरकार आगे आने वाले समय में राज्य की सरकारों की और मदद करेगी। फिर आप देखोगे in the revised component of assistance to states union territories there is increased focus on vaccination against livestock disease and backyard poultry. तो पोल्ट्री में और लाइव स्टॉक में, मतलब जो हमारे कैटल वगैरह हैं, जैसे कि बाई लैम्ब हो गया, भेड़ बकरी हो गई, चिकन्स हो गए, गायें हो गई, बफेलोज हो गए, इनको समय समय पे वैक्सीनेशन देना ताकि जो डिजीज इनको अफेक्ट करती हैं वो डिजीज इनको अफेक्ट ना कर पाए। तो इनके वैक्सीनेशन को रेट को बढ़ाना ताकि कैटल्स के अंदर डिजीज थोड़ा धीरे धीरे फैले, ज़्यादा ना फैले, और उसके रिस्पेक्ट में असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाएगा और फंड्स प्रोवाइड किए जाएंगे स्टेट बायोलॉजिकल प्रोडक्शन यूनिट को और डिजीज डायग्नोस्टिक लेबोरेटरीज को। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि जो हमारी भारत सरकार है वो काफी कुछ कर रही है। तो ये जो पॉइंट्स है ना, इस पॉइंट्स को आप कोट कर सकते हो। अच्छा, एक बात मैं आपको और बता दूं, ये जो आर्टिकल लिखा है ये अतुल चतुर्वेदी साहब ने लिखा है, ये सेक्रेटरी है ministry of animal husbandry and dairying में। इसीलिए आपको इस आर्टिकल में ये ज्यादा नजर आएगा कि भारत सरकार क्या-क्या कर रही है इन डिजीजेस को कंट्रोल करने के लिए। अब जब आपसे ये पूछा जाए किसी एग्जाम में कि भारत सरकार क्या-क्या कर रही है, तो आप इन पॉइंट्स को नोट कर सकते हो। चूंकि सरकार का रिप्रेजेंटेटिव ये सारे पॉइंट्स बता रहा है, सरकार के फेवर में बात है, तो हाँ, क्या स्टेप्स लिए हैं सरकार ने, तो उन स्टेप्स के अंदर आप इन पॉइंट्स को बहुत सेफली कोट कर सकते हो। फिर कमियां आप अपने हिसाब से कोट कर सकते हो और कंक्लूजन में एक बैलेंस रिमार्क दे सकते हो। फिर उसके बाद बात की जाए तो डब्ल्यू एच ओ ने यह एस्टिमेट किया है कि जो रेबीज, रेबीज एक प्रकार की Zoonotic disease है, तो अगर आपको कोई जानवर काट ले, खासकर जब आपको एक कुत्ता काट लेता है तो आप बोलते हो कि रेबीज हो सकता है, तो उसके लिए आपको इंजेक्शन लगते हैं। तो रेबीज बीमारी के चलते जो ग्लोबल इकोनॉमी है उसको ऑलरेडी छह बिलियन डॉलर का नुकसान हो रहा है सालाना। अभी अगर आप देखो तो 97% of the human rabies cases in India ये डॉग्स की वजह से आते हैं। मतलब इंडिया में जितने भी ह्यूमन केसेस हैं रेबीज के, उसके संतानवे परसेंट कुत्तों की वजह से। इसीलिए डॉग्स के अंदर डिजीज मैनेजमेंट बहुत ज्यादा क्रूशियल है। इसलिए department of animal husbandry and diseases ने पार्टनर किया है ministry of health and family welfare के साथ in the national action plan for eliminating dog mediated rabies. मतलब national action plan for eliminating dog mediated rabies के थ्रू डॉग्स के अंदर से अगर आप बीमारी हटा देते हो तो अगर वो कुत्ता किसी ह्यूमन को काटेगा तो ह्यूमन को भी बीमारी नहीं होगी, बट अगर कुत्ते के अंदर बीमारी है तो ह्यूमन के अंदर भी वो बीमारी पहुंच जाएगी। तो इसके लिए मास डॉग वैक्सीनेशन कराने पड़ेंगे, पब्लिक एजुकेशन करानी पड़ेगी ताकि देश रेबीज से फ्री हो जाए। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साइंटिस्ट ने यहाँ पे ऑब्जर्व किया है कि भाई 1.7 मिलियन से ज्यादा वायरसेस सर्कुलेट कर रहे हैं वाइल्ड लाइफ में और बहुत सारे जूनोटिक हैं। जूनोटिक मतलब वो जानवरों से उनका ओरिजिन है और बहुत जरूरी है कि इसका टाइमली डिटेक्शन किया जाए।
क्योंकि अगर आपने टाइमली डिटेक्ट नहीं किया और अगर ये वायरसेस ह्यूमन के अंदर फैल गए तो आगे आने वाले समय में इंडिया में बहुत से पेंडेमिक आ सकते हैं। हालांकि इंडिया में फैलने के चांसेस बाहर से ज़्यादा हैं, क्योंकि इंडिया में लोग जानवरों को खाते हैं बट उस हद तक नहीं खाते हैं जिस हद तक चाइना में खाते हैं, समझ गए, तभी तो कोरोना वायरस चाइना से निकला है। तो उस रिस्पेक्ट में इंडिया में फिर भी चांसेस हैं कि भाई आगे पेंडेमिक आ सकते हैं, क्योंकि वाइल्ड लाइफ में बहुत सारे इन्फेक्शन घूम रहे हैं और वो इन्फेक्शन कहीं ना कहीं इंडिया में लोगों के अंदर भी पहुंच सकते हैं। इसीलिए अगर हमको टारगेट्स अचीव करना है अंडर वन हेल्थ विजन, तो एफर्ट्स और ongoing to address challenges pertaining to veterinary man power shortages, तो मतलब कि जो भी वेटनरी जानवर के डॉक्टर से रिलेटेड, जानवर की हेल्थ से रिलेटेड जो डॉक्टर्स कम है, उस शॉर्टेज को कम किया जाए। फिर ह्यूमन और एनिमल हेल्थ इंस्टीट्यूशंस के बीच में जो इंफॉर्मेशन एक्सेस है वो प्रोएक्टिवली सर्कुलेट की जाए, और जो इनएडिक्वेट कोऑर्डिनेशन है food safety at slaughter, distribution, retail facilities को लेकर उसको प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट किया जाए। यानी जहां पे जानवरों को ले जाके काट के बेचने के लिए मार्केट में भेजा जाता है, वहां पे भी प्रॉपर सेफ्टी प्रोसीजर्स को फॉलो करना, उन जानवरों को डिसइंफेक्ट करना रिटेल फैसिलिटीज में, डिस्ट्रीब्यूशन फैसिलिटीज में, स्लॉटर हाउसेज में, ये भी कहीं ना कहीं करना चाहिए। और इसके रिस्पेक्ट में क्या-क्या किया जा सकता है, तो इस इश्यूज को रेमेडी किया जा सकता है by consolidating existing animal and disease surveillance system. अभी के लिए एनिमल हेल्थ और डिजीज सर्वेलेंस सिस्टम कौन-कौन से हैं इंडिया में, तो एक है the information network for animal productivity and health, दूसरा है national animal disease reporting system. तो ये कुछ ऐसे हेल्थ, एनिमल हेल्थ और डिजीज सर्वेलेंस सिस्टम है जिसके बेसिस पे कहीं ना कहीं ये जो जानवरों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ह्यूमंस के अंदर पहुंचती है, इसको कंसोलिडेटेड तरीके से और एक ऑर्गेनाइज तरीके से टैकल किया जा सकता है। इसके दम पे बेस्ट प्रैक्टिस गाइडलाइंस को लेके आया जा सकता है इनफॉर्मल मार्केट और स्लॉटर हाउसेज में, जहां पे जानवरों को काटा जाता है बेचने के लिए। इन इनफॉर्मल मार्केट और स्लॉटर हाउसेज का समय समय पे इंस्पेक्शन हो सकता है, डिजीज प्रेवलेंस असेसमेंट हो सकता है, और कुल मिला के ऐसे मैकेनिज्म बनाए जा सकते हैं जिससे वन हेल्थ को ऑपरेशनलाइज किया जा सके स्टेट लेवल पे भी और विलेज लेवल पे भी। कोविड नाइनटीन के साथ हम लोग ऑलरेडी लड़ रहे हैं, this is a deadly zoonotic disease. तो इस प्रकार के डिजीजेस और ना फैल जाएं, इसलिए वन हेल्थ टारगेट्स प्रोएक्टिव तरीके से पूरे हों, ये हमें कैसे ना कैसे करके इंश्योर करना पड़ेगा। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं, the nuclear challenge. North Korea's economic worries and US nuclearization concerns need addressing. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? तो भैया प्रेसिडेंट जो बाइडन साहब ने क्या बोला है, for stern deterrence in response to North Korea's nuclear programme and Pyongyang angry reactions accusing Biden administration of being hostile suggest that both countries are headed towards a diplomatic showdown. कुल मिला के जो बाइडन की क्या पॉलिसी रहने वाली है नॉर्थ कोरिया के न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेके, ये देखना है। जो बाइडन बात कर रहे हैं स्टर्न डेटरेंस की। स्टर्न डेटरेंस का मतलब क्या हो गया कि अगर नॉर्थ कोरिया एक लिमिट से ज्यादा अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को बढ़ाने की कोशिश करेगा तो अमेरिका रेजिस्ट करेगा। अभी अमेरिका किस प्रकार से रेजिस्ट करेगा ये देखने वाली बात है। पहले कांग्रेशनल एड्रेस के दौरान, पिछले हफ्ते हुआ था कांग्रेशनल एड्रेस, मिस्टर बाइडन ने बोला कि भैया ये जो नॉर्थ न्यूक्लियर प्रोग्राम है ईरान का और नॉर्थ कोरिया का, ये अमेरिका की सिक्योरिटी के ऊपर खतरा डालते हैं, साथ साथ पूरी दुनिया की सिक्योरिटी के ऊपर खतरा डालते हैं। और यहाँ पे जो बाइडन प्रॉमिस कर रहे हैं कि डिप्लोमेसी और स्टर्न डेटरेंस के थ्रू हम इन दोनों कंट्रीज को रोकेंगे। लेकिन अब समझिए यहाँ पे, इससे पहले वैसे मैं आपको बता दूं, अब तक जितने भी प्रेसिडेंट रहे हैं पोस्ट वॉर हिस्ट्री में अमेरिका के, पोस्ट वॉर हिस्ट्री मतलब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, वो सब कहीं ना कहीं नॉर्थ कोरिया और ईरान से बड़ा परेशान रहे। नॉर्थ कोरिया की बात की जाए तो बराक ओबामा की स्ट्रेटजी क्या थी with respect to North Korea? Strategic patience. मतलब बराक ओबामा थोड़ा शांत रहना पसंद करते थे, स्ट्रेटेजिक पेशेंस करते थे। डोनाल्ड ट्रंप क्या करते थे? Top level summitry in dealing with North Korean nuclear challenge, मतलब टॉप लेवल समिट। तो भाई एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप बैठे होंगे, दूसरी तरफ नॉर्थ कोरिया के किम जोंग उन बैठे होंगे और वो दोनों बैठ के बातचीत करेंगे कि चीज़ों को कैसे सॉल्व करें। अब इस रिस्पेक्ट में यहाँ पे डेटरेंस की बात कर रहे हैं जो बाइडन। अभी किस हद तक डेटरेंस ये कर पाएंगे, ये सोचने वाली बात है। जैसा कि मैंने बताया, नॉर्थ कोरिया एक अनरिजॉल्व फॉरेन पॉलिसी पजल रहा है सारे पोस्ट वॉर अमेरिकन प्रेसिडेंट्स के लिए। रिसेंटली बहुत सारे यूएस प्रेसिडेंट्स ने ये कोशिश भी की है कि भाई प्योंगयांग से बातचीत करके कुछ किया जाए। इस रिस्पेक्ट में बिल क्लिंटन ने कुछ स्टेप्स लिए थे। बिल क्लिंटन ने एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट साइन किया था प्योंगयांग के साथ कि भाई अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को आप रोको। मिस्टर ओबामा ने भी नॉर्थ कोरिया से 2012 में बात की, लेकिन ये बातें कहीं ना कहीं फेल हो गई क्योंकि नॉर्थ कोरिया ने 2012 में एक सैटेलाइट लॉन्च कर दी, उसके चलते फिर से इनके ऊपर आप कह सकते हो सैंक्शंस लगा दिए गए। तो वेट एंड वॉच अप्रोच कहीं ना कहीं बराक ओबामा यहाँ पे अपना रहे थे। मतलब कि अगर नॉर्थ कोरिया कुछ करता है वेपन्स को लेके तो एकदम से उसके खिलाफ ना बोलने लगना, थोड़ा रुक के इंतजार करना, ये अप्रोच अपनाई थी बराक ओबामा ने। मिस्टर ट्रंप ने पुरानी अप्रोच को छोड़ा, सीधे सीधे North Korean leader Kim Jong Un से बैठ के सामने बातचीत करने की कोशिश की और काफी हद तक बातचीत आगे बढ़ी थी, लेकिन कहीं ना कहीं वो फेल हो गई। इन थ्योरी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन और नॉर्थ कोरिया के किम जोंग उन ने बैठ के बातचीत की थी कि पूरा का पूरा कोरियन पेनिनसुला हम डीन्यूक्लियराइज करेंगे, लेकिन किस तरीके से डीन्यूक्लियराइज करेंगे इस बारे में बातचीत नहीं हो पाई। कोरियन पेनिनसुला की अगर आप बात करो तो नीचे की तरफ साउथ कोरिया आता है, ऊपर की तरफ नॉर्थ कोरिया आता है और यहाँ पे चाइना की बाउंड्री है। तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया भाई दो ऐसे देश जिनकी एथनिसिटी कल्चर एक दूसरे के बिल्कुल बराबर है, लेकिन बिल्कुल दुश्मन बने बैठे हैं। जैसे आज की डेट में इंडिया और पाकिस्तान भले ही एक देश थे, टूट के अलग हो गए और आज की डेट में आर्च राइवल्स बन के बैठे हैं। ठीक है, तो इंडिया पाकिस्तान के रिश्ते हद से ज्यादा खराब है। कुछ उस प्रकार का हिसाब नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया का भी है। फूटी आंख ये दोनों एक दूसरे को नहीं सुहाते हैं। अब बात की जाए तो नॉर्थ कोरिया के साथ ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने बातचीत करी, एक ट्रंप किम समिट भी हुआ हनोई में। यहाँ पे ये बोला गया कि भाई यूएस ने कहा कि आप डीन्यूक्लियराइजेशन करो तो हम आपके ऊपर से सैंक्शन हटा देंगे। नॉर्थ कोरिया ने बोला कि ठीक है भाई हम डीन्यूक्लियराइजेशन करेंगे बट एकदम से नहीं करेंगे, हम फेज्ड अप्रोच रखेंगे, थोड़ा थोड़ा डीन्यूक्लियराइजेशन करेंगे और हम आपसे एक्सपेक्ट करेंगे कि आप पहले सैंक्शन हटाओ। तो जो बाइडन ने, सॉरी डोनाल्ड ट्रंप ने इससे मना कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं पहले का पहले डीन्यूक्लियराइजेशन कर दो, तुम्हारे ऊपर सैंक्शन हटा दे रहे हैं, तो किम जोंग उन ने मना कर दिया। तो बातचीत बहुत आगे बढ़ी थी ट्रंप और किम जोंग उन की, बट फाइनली कोई एग्रीमेंट नहीं हो पाया।
अब जब बाइडेन आए हैं ऑफिस में तो नॉर्थ कोरिया ने कुछ शॉर्ट रेंज मिसाइल टेस्ट किए हैं। अभी इन शॉर्ट रेंज मिसाइल टेस्ट को यूएस ने प्रोवोकेशन की तरह देखा है और बाइडेन ने बोला है कि हम डेटरेंस करेंगे, हम रोकेंगे। अभी किस प्रकार से रोकेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि ज्यादा ऑप्शंस है नहीं मिस्टर बाइडेन के पास कोरिया को रोकने के लिए, नॉर्थ कोरिया को। नॉर्थ कोरिया एक न्यूक्लियर पावर कंट्री है, तो उसके ऊपर जंग यूएसए छेड़ नहीं सकता। जिस तरीके से यूएसए ने इराक पे अटैक कर दिया, जिस तरीके से यूएसए ने इराक पे अटैक कर दिया, उस तरीके से यूएसए आप कह सकते हो कि नॉर्थ कोरिया के ऊपर अटैक नहीं कर सकता। रीजन बीइंग नॉर्थ कोरिया एक न्यूक्लियर पावर्ड कंट्री है, उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, ऐसा बोला जाता है। यूएस का की गोल क्या है कि भाई इस कोरियन पेनिनसुला को डीन्यूक्लियराइज कर दो, और ये बहुत सी कंट्रीज चाहती है इंक्लूडिंग इंडिया। प्रैक्टिकली ये मिलिट्री स्ट्राइक के थ्रू पॉसिबल है नहीं। ट्रंप और किम की समिट के थ्रू कोई ब्रेक थ्रू निकला नहीं। कहीं ना कहीं अगर कुछ भी हो सकता है तो डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट से ही हो सकता है, और डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट के लिए सारे लीडर्स को सामने बैठ के बातचीत करनी पड़ेगी। यहां से स्टेटमेंट इशू करके धमकियां देके कुछ होने वाला यहाँ पे है नहीं। नॉर्थ कोरिया के रिस्पेक्ट से देखा जाए तो नॉर्थ कोरिया भले ही अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को बढ़ा रहा है आगे, लेकिन कहीं ना कहीं नॉर्थ कोरिया ने बहुत लंबे समय से long range ballistic missile test नहीं किए। रिसेंटली नॉर्थ कोरिया के जो मिस्टर किम जोंग उन है, उनका ये बोलना है कि भाई हम एक टफ इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहे हैं, इसलिए हमें कंट्रीज की हेल्प की जरूरत है, हम कंट्रीज के साथ इंगेज करने को तैयार हैं। तो इस रिस्पेक्ट में भले ही North Korea short range ballistic missiles को टेस्ट कर रही है, बट लॉन्ग रेंज को टेस्ट नहीं कर रही। तो इससे आप क्या समझ सकते हो? इससे ये समझ सकते हो कि नॉर्थ कोरिया ने अपने स्टैंड को बिल्कुल अग्रेसिव नहीं कर सकता, वो थोड़ा बहुत बातचीत करना चाहते हैं। तो ऑथर यहाँ पे यही बोल रहा है कि मिस्टर बाइडेन को ये अपॉर्चुनिटी सीज करनी चाहिए और बैठ के किम जोंग उन के साथ बातचीत करनी चाहिए, ताकि नॉर्थ कोरिया के इकोनॉमिक वरीज को और यूएस के न्यूक्लियर कंसर्न्स को सॉल्व किया जा सके। और यही बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की नई नॉर्थ कोरियन स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। नेक्स्ट आर्टिकल में चलते हैं। A transient high, record GST inflows are heartening but major risk lie ahead. क्या बातें बताई जा रही है यहाँ पे? इंडिया के जीएसटी रिजाइम की बात की जाए तो कुछ अच्छी न्यूज है। अच्छी न्यूज ये है कि अप्रैल 2021 में one lakh forty one thousand three hundred eighty four crore rupees का जीएसटी टैक्स कलेक्शन हुआ है। मार्च 2021 में हुआ था 1.24 लाख करोड़ का। तो आप कह सकते हो कि जीएसटी कलेक्शन का जो रेट है वो यहाँ पे बढ़ा है। अक्टूबर में जो जीएसटी कलेक्शन था 1.05 लाख करोड़ था, तब से जीएसटी कलेक्शन का जो रेट है हर महीने का वो धीरे-धीरे करके बढ़ रहा है और सबको लग रहा है कि इससे एक रिकवरी आ रही है। अप्रैल में जो नंबर्स बढ़े हैं जीएसटी कलेक्शन के, वो इसलिए बढ़े हैं क्योंकि मार्च में थोड़े ट्रांजैक्शन ज्यादा हुए हैं और ऑब्वियस सी बात है इकोनॉमिक एक्टिविटी भी ज्यादा हुई है, ट्रांजैक्शन ज्यादा हुए हैं। देखिए क्या क्या हुआ।
कोविड नाइन्टीन के केसेस फैल रहे थे, सबको ये लग रहा था कि भाई लॉकडाउन लग सकता है, तो उसके चलते बहुत सारे लोग मार्केट में उतरे और उनको जो समझ में आया उन्होंने खरीद लिया। तो ज़्यादा खरीदारी करने के चलते पहली बात तो जीएसटी कलेक्शन यहाँ पे ज़्यादा हुआ है, क्योंकि सबको लगा कि कोविड नाइन्टीन केसेस बढ़ रहे हैं तो बहुत सी जगहों पे लॉकडाउन लग सकता है और कुछ जगहों पे लिमिटेड लॉकडाउन लगा भी है। अगर आप मुंबई दिल्ली जैसी जगह पे जाओ तो यहाँ पे लॉकडाउन लगा हुआ है, केंद्र सरकार ने लगाया, राज्य सरकार ने लगाया, बट लगाया। उसके बाद मार्च, आपको पता है फाइनेंशियल ईयर का एंडिंग होता है, तो बहुत सारी कंपनीज अपने अकाउंट्स को ऑडिट करवाती हैं, एनुअल अकाउंट्स के जीएसटी को भरती हैं। तो जो भी ऑडिटर्स होते हैं उन कंपनीज के, वो भरते हैं कि बोलते हैं कि भाई फाइनेंशियल ईयर क्लोज कर रहा है, ये जीएसटी भर दो, ये जीएसटी भर दो, तो वो जीएसटी भरते हैं अपना। तो उस रिस्पेक्ट में क्या बोला जा रहा है कि कहीं ना कहीं फाइनेंशियल ईयर के लास्ट मंथ में ये जो फर्म्स थी वो अपना जीएसटी भर रही थी, तो उसके चलते पूरे फाइनेंशियल ईयर का जीएसटी भरा गया, तो यहाँ पे एक इंक्रीज्ड फिगर नजर आया। फिर कहीं ना कहीं जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं वो फेक टैक्स पेयर्स के पीछे और फेक बिल्स का जो गड़बड़ काम करते हैं, स्कैम करते हैं, घोटाला करते हैं, उनके पीछे भाग रहे हैं। तो उस रिस्पेक्ट में भी यहाँ पे जो कलेक्शन है वो ज़्यादा नजर आए हैं। तो बहुत एक कह सकते हो कि बहुत सारे रीजंस हैं यहाँ पे इस 1,41,000 करोड़ के इकट्ठा होने के। पहला रीजन क्या है कि कोविड नाइन्टीन चलते लोगों ने खरीदारी बढ़ा दी। दूसरा रीजन क्या है कि भाई फाइनेंशियल ईयर का लास्ट मंथ था तो उसके चलते बहुत सारी कंपनीज अपने अकाउंट्स फाइल करनी थी, तो जीएसटी बहुत सारा भर दिया गया। तीसरा रीजन क्या था कि इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज उन करप्ट लोगों के पीछे भाग रही हैं जो फेक बिल्स के चलते प्रॉपर जीएसटी नहीं भरते हैं, तो उनका भी जो करप्शन वाला काम है थोड़ा कम हुआ, तो उसके चलते भी जीएसटी रिटर्न ज्यादा आए हैं। तो ये तीन टोटल रीजंस कंबाइंडली बताए जा रहे हैं 1,41,000 करोड़ के टैक्स कलेक्शन के जीएसटी के। अगर आप इस डाटा को अप्रैल 2020 से कंपेयर करो तो अप्रैल 2020 में बत्तीस हज़ार एक सौ बहत्तर रुपए कलेक्ट हुए थे, thirty two thousand one seventy two. क्यों? क्योंकि आपको पता है कि 23-24 मार्च के लगभग से ही लॉकडाउन लग गया था इंडिया में, और आपको पता है कि अगले महीने का जीएसटी लोग पिछले महीने के आखिरी 4-5 दिनों में भरते हैं। तो अगर जुलाई का जीएसटी भर रहे होंगे लोग तो अगस्त, मत समझिए इस बात को, जुलाई का एक जीएसटी का क्या होता है कि आपको मंथली फाइलिंग करनी पड़ती है। तो मान लीजिए कि मार्च के महीने में जो भी आपका जीएसटी हुआ वो आप अप्रैल के महीने में भरते हो। हालांकि कभी-कभी क्या होता है कि फाइनेंशियल ईयर के आखिरी महीने में पूरे साल का भी भरा जाता है, लेकिन नॉर्मल कर केसेस में जीएसटी फाइलिंग मंथली वाइज होती है। तो अगर आपको किसी एक पर्टिकुलर महीने का, मान लीजिए मई के महीने का जीएसटी भरना है, तो जून में भरोगे तो जून के लास्ट हफ्ते में भरोगे। लोग ज्यादातर डिले करते हैं, लास्ट हफ्ते में भरते हैं। तो जब 24-25 मार्च को लॉकडाउन लग गया तो आखिरी 4-5 दिन तो लॉकडाउन में चले गए, तो जीएसटी ज्यादा भर नहीं पाया। उसके चलते अप्रैल 2020 में केवल 32,000 करोड़ का जीएसटी फिल हुआ और 4 घंटे के नोटिस में पूरे देश में लॉकडाउन भी लग गया था। इकोनॉमिक एक्टिविटी इतनी ज्यादा इफेक्ट हुई थी कि जीएसटी कलेक्शंस ना के बराबर हुए।
तो उस समय पे बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लग गए सेवरल स्टेट्स में, सप्लाई चेन्स टूट गई और उसके चलते कहीं ना कहीं जीएसटी कलेक्शन तो कम होना ही था, डिमांड भी कम हो गई। अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, अभी की अगर बात की जाए तो अब बोला यह जा रहा है कि जिस हद तक हालात पिछले लॉकडाउन में खराब थे, इस बार तो लॉकडाउन लगा भी नहीं है, लोकलाइज्ड लॉकडाउन है, मार्केट बंद नहीं हुए, लॉकडाउन बंद नहीं हुआ, लेकिन ये जो सेकंड वेव आई है कोरोना वायरस की, कहीं ना कहीं ये थोड़ी प्रॉब्लम कर रही है, कहीं ना कहीं डिमांड वीकन कर रही है, रिकैलिब्रेशन हो रहा है प्रोडक्शन और इन्वेस्टमेंट प्लान का। फर्स्ट लॉकडाउन के बाद जो इकोनॉमिक एक्टिविटी फिर से रीबूम कर रही थी, उसमें बहुत सारे प्रोडक्शन और इन्वेस्टमेंट प्लान्स एग्जीक्यूट हो रहे थे, लेकिन इनका एग्जीक्यूशन कहीं ना कहीं second wave of corona virus के चलते धीमा पड़ा है। अगर आप कुछ इंडिकेटर्स की बात करो तो जो मेजर टू व्हीलर प्रोड्यूसर्स हैं उनके सेल्स लगभग 33% से गिरे हैं, 1/3 से गिरे हैं अप्रैल में compare to March. Plant shutdown हुए, भाई मुंबई में लॉकडाउन लगा, दिल्ली में लगा, बहुत सारे प्लांट शटडाउन हो गए, इन्वेंट्री बिल्डअप बंद हो गया। आपको पता है ना कि देखिए, मान लीजिए आपको होंडा की स्कूटी खरीदनी है तो होंडा की स्कूटी लगातार बिकती जा रही है और नई नई होंडा की स्कूटी बनती जा रही है। अभी लॉकडाउन के चलते ये प्रोसेस बहुत सारी इंडस्ट्रीज में, बहुत सारे टू व्हीलर्स में बंद हो गया। फिर एक रिपोर्ट आई है वॉल ऑफ वरी, उसमें क्राइसिल ने किस लिए वार्न किया, several indicators sliding since mid April. Mid April से बहुत सारे इंडिकेटर्स नीचे जाते दिख रहे हैं, जैसे जीएसटी ई बिल्स बहुत कम हो गए। लगातार दो हफ्तों में हमने देखा गया कि 6% जीएसटी ई बिल बिल का नंबर घटा है, मतलब कि गुड्स का ट्रांसफर एक जगह से दूसरी जगह ज्यादा हो नहीं रहा है। मैन्युफैक्चरिंग ऑर्डर्स 8 मंथ लो है अप्रैल 2021 में एज पर आईएचएस मार्केट की सर्वे के हिसाब से। और कहीं ना कहीं पैंडेमिक बढ़ रहा है और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का शॉर्टेज है, इसके चलते बहुत सारे इंडस्ट्री लीडर्स के ऊपर ये प्रेशर है और हमारे देश के पॉलिटिशियंस के ऊपर भी ये प्रेशर है कि एक और स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन यहाँ पे लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पे ये सोच लेना कि इतने बढ़ते इन्फेक्शंस के दौरान और वीकनिंग इकोनॉमी के दौरान अब मई में कोई ज़्यादा जीएसटी कलेक्शंस दिख सकते हैं, बहुत मुश्किल है कि मई में ज़्यादा जीएसटी कलेक्शंस दिखें। जब तक सरकार का इन्फेक्शन और वैक्सीनेशन के ऊपर ग्रिप नहीं आएगा तब तक इकोनॉमिक एक्टिविटी उस हिसाब से बढ़ेगी, ये इस बात की कोई गारंटी नहीं है। ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो ये था आज का एनालिसिस दोस्तों, I hope आपको पसंद आया हो। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा और आप भी अपनी व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Have a great day, good bye.